नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सबका growthmountupsc के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर संधि सेवा एवं अन्य न्यायिक परीक्षाओं के लिए अति उपयोगी ऐसी श्रृंखला में जहां महत्वपूर्ण कानूनों के बारे में हम चर्चा करते हैं जिन्होंने आज के भारत के निर्माण में बहुत ही अहम भूमिका निभाई हो। मैं हूं आपके साथ Dhruv Jani. आज इस श्रृंखला का यह पैंतालीसवां लेक्चर है, पैंतालीसवां उपाख्यान है, जिसके तहत एक महत्वपूर्ण कानून को हमें देखना है। कानून का नाम जैसा आपको दृश्यमान है, Maternity Benefit Act 1961, यानी कि मातृत्व लाभ अधिनियम 1961। जेंडर इक्वलिटी की बात यहाँ की गई है, वुमेन एम्पावरमेंट की बात की गई है, तो आमतौर पे बहुत ही महत्वपूर्ण कानून है। साथ ही में संधि सेवा हो चाहे न्यायिक परीक्षा हो, यहाँ कानून उनके अध्ययन का एक विशेष महत्व रहता है। चाहे वो अगर संधि सेवाओं की बात करें स्पेसिफिकली विशेष करके, तो चाहे वो प्राथमिक परीक्षा हो, चाहे वो मुख्य परीक्षा हो, चाहे या हमारा इंटरव्यू हो, तो तीनों में इसका महत्व जो है वो बहुत ही रहता है। कानूनों के बारे में चर्चाएं की जाती है, कानूनों के प्रावधानों की चर्चा की जाती है, उनके उद्देश्यों की चर्चा की जाती है। तो उसी सारी ज़रूरतों को पूर्ण करने के लिए हम यहाँ इस श्रृंखला के तहत चर्चा कर रहे हैं। प्रति सप्ताह एक कानून के बारे में बात करते हैं, जहाँ कानून का परिचय लेते हैं सबसे प्रथम, फिर बाद में उसकी पृष्ठभूमि देखते हैं, पृष्ठभूमि के बाद उसके मुख्य उद्देश्यों की बात करते हैं, महत्वपूर्ण प्रावधान देखते हैं, प्लस अगर कोई इसमें संशोधन किया गया है, कोई सुधार किया गया है, तो उसको भी यहाँ हम लोग हमारे इस चर्चा के परिपक्ष में लेते हैं। और उसके साथ अंत में अगर इस कानून की कोई आलोचना हो, कोई इसका महत्व हो, तो उसके बारे में भी हम लोग यहाँ विशेष करके चर्चा करते हैं। तो आज एक और कानून के बारे में चर्चा करेंगे, मगर उसके पहले मैं आपको बता दूं कि अगर यह सारी चीज़ों को आपको पढ़ना है तो आप growthmount education की वेबसाइट विजिट करिए। growthmounteducation.com के ऊपर ब्लॉग्स लिखे जाते हैं जहां यह माहितियां रहती है, और अलग-अलग जो है विषय के ऊपर वहाँ ब्लॉग्स लिखे जाते हैं। चाहे वो जनरल स्टडीज़ के अगर currentaffairs की बात करें तो उससे संबंधित ब्लॉग्स लिखे जाते हैं, एडिटोरियल्स, वेरियस मीडिया रिपोर्ट्स। फिर history की बात करें तो इवेंचुअली जो है we are working on it, मगर इवेंचुअली ये सारी चीज़ें जो है वो आपको वहाँ उपलब्ध हो जाएगी। तो मैं आपको अनुरोध करूँगा कि आप आज ही growthmounteducation.com visit कीजिए, लॉगिन रजिस्टर कीजिए, ताकि आपको सारे लाभ जो है वो भी मिल पाए। तो अब शुरू करेंगे आज की मूल चर्चा, जहाँ परिचय से हम लोग बात करेंगे यह मातृत्व बेनिफिट या लाभ अधिनियम के। देखिए, सारी चीज़ें जो है वो यहाँ माइंड मैप के रूप में है, ताकि चीज़ों को याद भी आसानी से रखा जा सके और चीज़ों को समझने में भी हमें आसानी रहे। इंट्रोडक्शन में चार पांच बिंदु देखने हैं। सबसे प्रथम बिंदु कहता है Maternity Benefit Act 1961 is a significant legislation with respect to women empowerment, यानी कि स्त्री सशक्तिकरण के दृष्टि से अगर देखें तो यह एक विशेष कानून है जो कि स्त्रियों को एक प्रकार से अधिकार देता है, स्त्रियों को एक प्रकार से ताकतवर बनाता है या एक किस्म की शक्ति देता है। Act was passed to enhance, encourage women's participation in mainstream economic activities and protect their employment during after childbirth. Yes, जो mainstream economy activity होती है, हमें मालूम है कि भारत का जो समाज है वो दरअसल पुरुष प्रधान समाज है, मेल डोमिनेंट सोसाइटी है हमारी। तो यहाँ जो महिलाओं का जो अभिनय है, आप कह सकते हैं कि एक मेन स्ट्रीम आर्थिक प्रवृत्तियों में, मेन स्ट्रीम इकोनॉमिक एक्टिविटियों में बहुत ही सीमित है। और यही एक कारण है कि आप जो कार्य संगठन होते हैं, जो कार्य संस्थान होते हैं, वहाँ आप पुरुष ही ज़्यादा पाएंगे कर्मचारी के रूप में, महिलाएं जो है वो उनकी तुलना में उसकी जो गिनती है वो बहुत ही कम है। तो यहाँ ये जेंडर डिस्क्रिमिनेशन जो है, यह जेंडर इनइक्वालिटी जो है, जातीय भेदभाव कह लीजिए, जातीय असमानता कह लीजिए, उसको खत्म करने के लिए यह कानून जो है वो यहाँ लाया गया है। और महिलाओं का जो कंट्रीब्यूशन है, जो पार्टिसिपेशन है, वो यहाँ मेन स्ट्रीम इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में बढ़े, वो सुनिश्चित करने के लिए यहाँ इस कानून को लाया गया था। इस कानून का जो है कानून को पारित किया गया था हमारी लोकसभा एवं राज्यसभा के द्वारा। उसके बाद देखें तो in India participation of women in labour workforce is relatively low as compared to men's participation. Yes, जिसका जिक्र मैंने किया, अगर हम पुरुष और स्त्री यहाँ दोनों की कल, एक, एक तुलना करें, एक काल्पनिक तुलना करें, तो हमें लगेगा या हम निष्कर्ष निकल पाएंगे कि जो पुरुषों की जो संख्या है वो कई गुना ज़्यादा है महिलाओं की संख्या में। जो हमारी वर्कफोर्स है, जो हमारा कार्यबल है, कार्यबल, ठीक है, कार्यबल में जो महिलाएं हैं या पहले पुरुषों की बात करें, उनकी संख्या बहुत ही अधिक है, अधिक संख्या। वहीं उनकी तुलना में जो महिलाएं हैं, फीमेल्स है, उनकी संख्या कम है। ठीक है, तो ये आज भारत की वास्तविकता है और इसी वास्तविकता को दूर करने के लिए, महिलाओं को एक प्रकार से समानता प्रदान करने के लिए यह कानून जो है वो यहाँ लाया गया था। यह एक प्रकार से प्रोटेक्शनिस्ट लॉ है महिलाओं के लिए। यह महिलाओं को एक प्रकार से सुरक्षा प्रदान करता है, महिलाओं की जो नौकरियां हैं, उनके जो रोजगार है, उनको बचा के रखता है। जब जब महिलाएं जो है वह गर्भावस्था धारण करती है तब यह इस प्रकार के जो फायदे हैं वो उनको दिए जाते हैं ताकि उनका रोजगार बच सके और उनकी नौकरी जो है वो छीनी ना जाए उनके नियोक्ता के द्वारा, उनके एम्प्लॉयर के द्वारा। तो उसी उद्देश्य के साथ यह कानून को यहाँ लाया गया है, पारित किया गया है। India's female labour force participation rate यानी कि L F P R rate has fallen to historic low of 20.5%। ठीक है, या कहने का तात्पर्य यह है कि अगर 100 रोजगारी है तो 100 में से मात्र 20.5 के ऊपर ही महिलाओं का हक है या महिला है। ठीक है, बाकी के बचे जो 79.5% है वो सारे के सारे पुरुष है। ठीक है, तो पुरुषों की तुलना में महिलाएं जो है वो 1.5 है, एक दशमलव नहीं कर सकता मगर एक बटा पाँच है। ठीक है, वन बाई फिफ्थ है। तो यही परिस्थिति है आज, और इसी परिस्थिति को सुधारने के लिए यह कानून को यहाँ लाया गया है। According to one report published by Deloitte which was titled Empowering Women and Girls in India, ये इसका टाइटल है, जिसके तहत एक फाइंडिंग, की फाइंडिंग है, वो कहती है कि 95% of women are employed in unorganised sector. Yes, तो ये बात तो वास्तविकता है, क्योंकि भारत ओवरऑल इंडिया को देखे, ओवरऑल इंडियन इकोनॉमी को देखे, तो इसमें अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर जो है वो बहुत ही फैला हुआ है in comparison to organised sector. अगर ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर सपोज 100 है ये, तो अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर जो है वो 500 है। ठीक है, इतनी जो है तीव्रता से अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर भारत में पनप रहा है, तो ये स्वाभाविक है कि जिन महिलाओं को रोजगारी मिली है, नौकरियां मिली है, उनमें से 95% महिलाओं को असंगठित क्षेत्रों में से नौकरियां मिली है, असंगठित क्षेत्र में रोजगारी मिली है। ठीक है, तो ये एक फाइंडिंग की थी डेलोइट जो है एक फर्म है, बहुत ही प्रतिष्ठित फर्म है, उनके द्वारा ये empowering women and girls in India नामक रिपोर्ट में यह बातें स्पष्ट की गई थी। ठीक है, तो ये हालिया परिस्थिति है और इस परिस्थिति को सुधारने के लिए ही यहाँ सरकार के द्वारा कोशिशें हो रही है और उन्हीं कोशिशों में से यह एक कानून है। अब उसके पृष्ठभूमि की बात करें तो फिर से हमें माइंड मैप में ही देखना है ताकि चीज़ें जो है वो आसानी से स्पष्ट की जा सके। चार पांच बिंदु देखने हैं। सबसे प्रथम बिंदु कहता है कि in 1950s when Indian economy was growing at growing at a pace, there was a hike in industrial jobs of both men and women. Yes, जब भारत ने आज़ादी प्राप्त की और उसके पश्चात जब भारत ने तय किया कि भारत कृषि के क्षेत्र में आगे नहीं बढ़ना चाहता, मगर भारत एक औद्योगिक एक राष्ट्र बनना चाहता है। ठीक है, तो हमारी जो दिशा है वो थोड़ी सी चेंज हुई, उसमें थोड़ा फेरफार आया, हम लोग औद्योगिक राष्ट्र बनने की यात्रा पर निकल गए। और उसी के दौरान 1950s में यहाँ कहा गया है कि देयर वाज अ हाइक, तब एक बढ़ावा देखने को मिला था, चाहे वो पुरुषों की नौकरियां हो चाहे वो महिलाओं की नौकरियां हो, मगर सबकी दोनों की जो औद्योगिक नौकरियां हैं उसमें एक बढ़त देखने को मिली इंडस्ट्रियल जॉब्स में। ठीक है, तो यहाँ से हम लोग कह सकते हैं। मगर होता यह गया कि जब कोई महिला है, अगर जब वो गर्भावस्था जो है प्राप्त करती है या धारण करती है, तो उन्हें मेडिकल कंडीशंस की वजह से तो वे काम नहीं कर सकती, उनकी कुछ लिमिटेशंस आ जाती है और वो एक नेचुरल फिनोमिना है और इसकी वजह से ही उनकी नौकरियाँ छूटने लगी। एम्प्लॉयर्स जो है वो ऐसा एडिशनल बोझ जो है वो अपने कंधे पर ना जो है नहीं लेना चाहते थे, ठीक है। तो ऐसा कारणों की वजह से काफ़ी महिलाओं की नौकरी छूटी। इवेंचुअली आज़ादी के आज 75 साल के बाद महिलाएँ जो है वो एक प्रकार से मार्जिनल हो गई, एक प्रकार से सीमांत हो गई, ठीक है। और जो पुरुष है वो मेन स्ट्रीम एम्प्लॉयमेंट में आ गए, मेन स्ट्रीम इकोनॉमिक एक्टिविटीज में आ गए, ठीक है। तो this was the chronological timeline. देखेंगे आगे। It was frequent that more women quit their job once they became pregnant. Yes, एक बार अगर जब महिलाओं ने गर्भ धारण कर लिया तो उसके बाद उनकी नौकरियाँ जो है वो छूट जाएगी, क्योंकि मेडिकल कंडीशंस की वजह से वे काम नहीं कर पाएँगी। काम नहीं कर पाएँगी तो एम्प्लॉयर्स जो है वे उनको वे उसका एडिशनल कॉस्ट जो है वो वो बोधर नहीं करेंगे या बेयर नहीं करेंगे। और इन सब कारणों की वजह से ओवरऑल महिलाओं को नुकसान होने लगा। महिलाओं की आर्थिक एवं सामाजिक परिस्थिति एकदम निम्न कक्षा की होने लगी, बहुत ही खराब होने लगी। उसके बाद देखें तो government of India took cognizance of situation and passed the legislation legislation I am sorry to provide social justice of women at work. Yes, यह एक सामाजिक न्याय की बात है, सामाजिक न्याय, और सामाजिक न्याय महिलाओं को मिलना चाहिए। जब महिला गर्भधारण कर रही है और स्वास्थ्य कारणों की वजह से वो कार्य नहीं कर पा रही है तो उनको एक प्रकार से रक्षण मिलना चाहिए। वही रक्षण देने के लिए यह कानून को यहाँ लाया गया था, एक प्रकार से सामाजिक न्याय देने के लिए लाया गया था। This worsen the economic and social status of women. Yes, समाज में महिलाओं का आर्थिक एवं सामाजिक जो आप कह सकते हैं कि उनकी जो प्रतिष्ठा थी वो बहुत ही कम होने लगी, धीरे धीरे उनकी कक्षा निम्न होती चली गई। Inability of women to work during pregnancy and after child during uh, child birth due to medical conditions resulted in heavy job loss, जिसका जिसका जिक्र मैंने किया। भारी नौकरियाँ छूटी uh, महिलाओं की स्वाधीनता के पश्चात। आज तो परिस्थिति बहुत ही खराब है, मगर at the time of independence या इंडिपेंडेंस के बाद कह लीजिए, जब इंडस्ट्रियल ग्रोथ जो है वो हमने चूज किया, हमने शुरू किया, तब वो जो डिकेड था और डिकेड हाफ का जो पीरियड था उसमें महिलाओं को बहुत ही नौकरियाँ मिली थी, ठीक है। मगर इवेंचुअली जैसे यहाँ कारण स्पष्ट किए गए उस तरह महिलाओं की नौकरियाँ छूटती गई और आज परिस्थिति जो है वो थोड़ी सी गंभीर हो गई है, ठीक है। तो ये बात रही इसके बैकग्राउंड की, पृष्ठभूमि की। अब इसका उद्देश्य देखना है। तीन मूलभूत उद्देश्य है, देखेंगे। सबसे प्रथम to provide maternity leave and benefits to women employees. इसका सबसे प्रथम, I am sorry, सबसे प्रथम और मूलभूत जो उद्देश्य है वो कहता है कि जो महिला कर्मचारी है उनको मैटरनिटी लीव मिले, यानी कि गर्भावस्था के दौरान एवं बच्चे के जन्म के बाद उनको छुट्टियां मिले, ठीक है, और ये छुट्टियां उनको हक से मिले। And benefits and other benefits, यानी कि अन्य कुछ फायदे। To protect the economic interest of women as well as to provide job security to women against the job loss during pregnancy. ठीक है, महिलाओं के आर्थिक हितों का रक्षण करना ये भी एक इसका उद्देश्य है। साथ ही में गर्भावस्था के दौरान जब महिला नौकरी नहीं कर रही है, नौकरी पर नहीं हाजिर हो रही है, तो उनकी वो नौकरी है, उनकी जो रोजगारी है, उनको बचाना ये भी एक इस कानून का एक उद्देश्य है। फिर उसके बाद तीसरा उद्देश्य कहता है कि to provide social justice to women, ये सामाजिक न्याय जो हमने देखा है, to protect the dignity of motherhood in their work place. Yes, तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि महिलाओं को प्राप्त हो और उसी उद्देश्य से इस कानून को यहाँ लागू किया गया था। उसके बाद देखें तो इंपॉर्टेंट प्रोविजंस, कुछ मूलभूत महत्वपूर्ण प्रावधान देखना है जो कि इस कानून में है, और देखेंगे कि कैसे इन प्रावधानों से महिलाओं की सुरक्षा हो रही है, महिलाओं की नौकरियां जो है वो बचाई जा रही है उनके जो है मातृत्व के समय के दौरान। अब देखेंगे सबसे प्रथम इसका एक्सटेंट, इसका फैलावा। It extend to whole of India. Yes, पूरे भारत के ऊपर लागू है। State of Jammu and Kashmir was also included in its jurisdiction by an amendment in 1970। Yes, 1970 में एक संशोधन की मदद से जम्मू एंड कश्मीर को भी इस कानून के तहत ले लिया गया, यानी कि अब यह कानून जो है वो पूरे भारत के ऊपर लागू है, including J and K. Applicability, it is applicable to factories, mines and plantation and establishment where persons are employed for acrobatics, equestrian and other performances. Yes, तो लगभग लगभग यह सारे संस्थानों के ऊपर लागू होता है। कुछ संस्थानों को यहाँ मेंशन किया गया है जिनमें फैक्ट्रीज है, माइंस है, अलग अलग प्लांटेशंस की बात की गई है, साथ ही में यहाँ कुछ प्रवृत्तियां भी मेंशन की गई है। Shops और establishment who where 10 or more person are employed on any day of the preceding 12 months. Yes, और ऐसी कोई भी संस्थान, ऐसा ऐसी कोई भी जो स्थापना कि जहां 10 से अधिक व्यक्तियों ने एक दिन काम किया है पिछले 12 महीनों में, ठीक है, अगर एक भी दिन काम किया है 10 या 10 से अधिक व्यक्तियों ने, तो वो संस्थान के ऊपर यह कानून लागू होगा, ऐसा यहाँ स्पष्ट रूप से हमें बताया गया है। तो ये उसकी एप्लीकेबिलिटी की बात रही। अब आगे देखें तो prohibition on employment during a certain period, section 3 deals with the prohibition. ठीक है, जब कोई भी महिला है वो गर्भ धारण करे तो कुछ समय को, कुछ समय मर्यादा को बच्चे के जन्म के पहले और जन्म के बाद के कुछ समय मर्यादा को यहाँ मेंशन किया गया और कहा गया है कि आ, उस समय के दौरान जिस महिला ने मत, जो गर्भधारण किया है वो कार्य नहीं कर सकती, और यह सुनिश्चित करने की जिम्मेदारी जो है वो एम्प्लॉयर के ऊपर भी है, यानी कि नियोक्ता के ऊपर भी है, साथ ही में खुद महिला ऊपर, महिला के ऊपर भी यहाँ जो जिम्मेदारी है वो निहित की गई है। Women shall not work in any establishment within 6 weeks of delivery, miscarriage or termination of pregnancy, the onus is on both employer and woman herself to ensure it. Yes, 6 weeks की यहाँ बात की गई है, यानी कि डेढ़ महीना। डेढ़ महीना काम महिलाएं नहीं कर सकती जिन्होंने गर्भ धारण किया है, जिन्होंने बच्चे को जन्म दिया है, या जिनका मिसकैरेज हुआ है, या जिन्होंने प्रेगनेंसी को खत्म कर दिया है या टर्मिनेट कर दिया है। और इस बात की, इस बात का अमलीकरण हो उसकी जिम्मेदारी यहाँ एम्प्लॉयर एवं वो महिला खुद के ऊपर दी गई है, रखी गई है। मैटरनिटी बेनिफिट्स की चर्चा धारा 4 में की गई है और इसी के तहत यहाँ कुछ जो फायदे हैं वो मिलने वाले हैं। ये सारे फायदे जो है वो थोड़े महत्वपूर्ण है, एक के बाद एक देखते चलेंगे। सबसे प्रथम, women who have worked for at least 80 days in the preceding 1 year, यानी कि 12 months of expected delivery are entitled to maturity benefits, uh, maternity benefits, I'm sorry, in that establishment. Yes, 80 दिनों से अधिक अगर किसी महिला ने कोई संस्था में काम किया है तो उसको मैटरनिटी बेनिफिट्स जो है वो महिला जो है वो उसकी हकदार है। फिर उसके बाद every employer is liable and woman is entitled to payment of benefit at the rate of average daily wage during her actual absence before on the day and after the delivery. Yes, तो ये यहाँ बहुत ही स्पेसिफिकली किया गया है कि ये एम्प्लॉयर के ऊपर है, एम्प्लॉयर की जिम्मेदारी है कि उसे एवरेज पे मिल मिलता रहे। ठीक है, यहाँ जो छुट्टियाँ की बात की गई है, मैटरनिटी लीव्स की बात की गई है, मैं आपको स्पष्ट बता दूं कि मैटरनिटी लीव में भुगतान जो है वो आपको नियोक्ता के द्वारा मिलेगा। ठीक है, पैसे जो है वो आपको मिलेंगे, छुट्टियों के पैसे मिलेंगे, उसे ही मैटरनिटी लीव कहते हैं। तो ये यहाँ स्पष्ट किया गया है, एम्प्लॉयर इज लायबल यानी कि उसको पे करना है, और यहाँ वुमेन इज एंटाइटल्ड, वुमेन का हक है। उसके बाद देखें तो the maximum period for maternity benefit is fixed to 26 week, not more than 8 weeks before the expected delivery date. For women who have two or more surviving children, this period is reduced to 12 weeks, of which uh, no more than 6 weeks before the expected delivery date. Yes, तो यहाँ दो प्रावधान है। अगर कोई महिला ने गर्भधारण किया है और उसके ऑलरेडी बच्चे हैं तो उन, उनकी जो छुट्टियां हैं वो थोड़ी कम है, मगर जिन्होंने पहली बार गर्भधारण किया है, बच्चे नहीं हैं ऑलरेडी, जिन महिलाओं को, उनके लिए छुट्टियां जो है वो बहुत ही मिलती है। और यहाँ कहा गया है कि it is fixed to 26 weeks, almost 6 months. ठीक है, तो ये बात रही यहाँ मैटरनिटी बेनिफिट की। फिर उसके बाद देखें दो बिंदु और है। In the case of women adopting a child below 3 months of age of commissioning mother, they are entitled to 12 weeks of the maternity benefit period.
ठीक है, यहाँ कमीशनिंग मदर का भी जिक्र किया गया है। कमीशनिंग मदर के साथ यहाँ सरोगेसी का भी जिक्र किया गया है कि कोई महिला किसी भी कारणवश गर्भ धारण करती है, चाहे वो कमीशनिंग हो, चाहे वो कमीशनिंग में तो नहीं होता, मगर चाहे वो सरोगेसी हो, चाहे वो जो है अपने लिए हो, तो किसी भी केस में उनको मैटरनिटी बेनिफिट्स, मैटरनिटी लीव मिलने पात्र है। They are entitled. If nature of work allows the employer and women may decide for a certain period of work from home. Yes, तो वर्क फ्रॉम होम के भी प्रावधान है जो हमने इस कोरोना काल में जिसके बारे में हमने जाना, ठीक है, और समझा कि भाई घर बैठकर भी काम किया जा सकता है, हो सकता है, तो उसका जिक्र यहाँ इस कानून में पहले से है। Over and above the period of medical benefit. फिर उसके बाद पेमेंट ऑफ मेडिकल बोनस की बात यहाँ धारा आठ में की गई है इस कानून के, जो कहती है कि the employer is liable to pay rupees thousand as a bonus if no prenatal confinement and postnatal care are provided free of cost by him or her. Yes, तो यहाँ एम्प्लॉयर के लिए कुछ अलाउंस भी, मैटरनिटी अलाउंस मेडिकल बोनस के नाम पर uh, जो है देना होता है उसके एम्प्लॉयर को, वुमेन एम्प्लॉयर को। फिर क्रच फैसिलिटी की बात की गई है धारा 11 ए में। This provision has been added by amendment act of 2017। The establishment which with 50 or more employees shall have crèche facilities within the prescribed distance with permission to women to visit the facility 4 times a day. ठीक है, तो कुछ ऐसे ही विशेष सहूलतें भी यहाँ एम्प्लॉयर्स के द्वारा प्रदान करनी होती है महिलाओं को in the form of maternity benefit. Dismissal during the absence section 12। देखिए, जो जिसका जिक्र मैंने किया कि जो यह कानून जो है वो महिलाओं की नौकरियां बचाती है। जब वो महिलाएं गैरहाजिर रहती है, अपने काम पर नहीं जाती है, तब उनकी नौकरियां कानून के इस जो है प्रावधान के द्वारा बचाई जाती है, रक्षा की जाती है। देखिए, if the woman absent herself as prescribed by provision, it shall be unlawful for her employer to discharge or dismiss her from the job for the reason of such absence or vary the condition of the job to her disadvantage. Even if a woman was discharged or dismissed on other ground, she shall be entitled to benefit except in case of gross misconduct. Yes, कहने का तात्पर्य यह है यह पूरे पैराग्राफ का कि अगर इस कानून में जो प्रावधान दिए गए हैं, जो महिलाओं के लिए जो छुट्टियों की बात की गई है, अगर महिलाएं according to this according to this provisions अगर महिला एब्सेंट रहती है, महिला गैरहाजिर रहती है, अपने काम पर नहीं जाती, जैसे 26 वीक्स का जो है यहाँ जिक्र किया गया था, तो जो एम्प्लॉयर है, जो नियोक्ता है, वो उसे निकल नहीं सकता। ठीक है, मात्र और मात्र अगर महिला कर्मचारी के द्वारा मिसकंडक्ट किया जाता है तो ही जो नियोक्ता है वो उसे हटा सकता है, अन्यथा उसे डिसमिस नहीं कर सकता on the grounds of absenteeism, यानी कि अगर महिला गैरहाजिर रहती है और it is according to this law, not violating the provisions of this law, then employer cannot dismiss a woman employee. तो वो इसका यहाँ सार है। तो ये बात रही धारा 12 की। फिर, फिर उसके बाद देखें तो अपॉइंटमेंट ऑफ इंस्पेक्टर, यस, एक पदाधिकारी का भी यहाँ चयन करने का जिक्र, चयन करने का प्रावधान इस कानून में है, जो कि इस पूरे कानून का अमलीकरण देख सके। The appropriate government shall appoint such officers to inquire into complaints regarding non payment of benefit और improper dismissal during the period of maternity benefit. Penalty for contravention. If the employer fails to fulfill the provision of the act, he or she shall be liable for not less than 3 months of imprisonment, which may be extended to 1 year, and with the fine which may range between 2000 to 5000. Yes, so these are the penal provisions for the employers those who violate the provisions above mentioned here. ठीक है, और कहा गया है कि 3 महीने, कम से कम 3 महीने की जो एक वर्ष तक एक्सटेंड की जा सकती है, और साथ ही में आर्थिक जुर्माना भी यहाँ दिखा गया है, जो है लिखा गया है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि यहाँ मैं देखनी थी। अब अमेंडमेंट की बात है, काफ़ी सारी बार इस कानून में अमेंडमेंट हुआ क्योंकि 1961 में बना है, आज 2021 है, तो जैसे जैसे समय जा रहा है तो वैसे वैसे कुछ प्रावधानों को यहाँ शामिल करने की भी ज़रूरत पड़ती है, कुछ प्रावधानों को यहाँ से निकालने की भी ज़रूरत पड़ती है। तो उसी के तहत कुल 7 बार अमेंडमेंट किया गया है इस कानून का। Act was amendment, uh, amended 7 times so far in year 1970, 72, 73, 1988, 1985, and the last amendment was happened in 2017, which is important. ठीक है, जो आखिरी है 2017 का, वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसके बारे में हम लोग यहाँ देखेंगे। यहाँ भी मेंशन किया गया है 17 का जो संशोधन है वो महत्वपूर्ण है, और क्यों महत्वपूर्ण है ये उसकी सूची है। सबसे प्रथम 2017 amendment increased the maternity benefit period from 12 weeks to 24 weeks. जो पहले 12 सप्ताह की छुट्टी मिलती थी किसी भी महिला को गर्भ धारण करने और बच्चे को जन्म देने के समय में, वो अब 24 सप्ताह की हो गई है। इंक्लूडिंग या it includes commissioning mother and adoptive mother to avail maternity benefits to them. Yes, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। कमीशनिंग एंड एडेप्टिव मदर को भी यहाँ इस एक्ट ने अपने प्रिव्यू में ले लिया, तो अपने आप में ये एक्ट इंक्लूसिव हम लोग कह सकते हैं। इसका स्वभाव includes enable provisions of work from home. Yes, it also includes for enabling the provisions from, uh, provisions for work from home, यानी कि घर से काम करने का भी प्रावधान यहाँ करने की, अ, जो है बात इस संशोधन में की गई है। After period of maternity benefit is completed, yes, maternity benefit period के कंप्लीट होने के बाद की बात है, 24 सप्ताह खत्म हुए बच्चे के जन्म के समय के, फिर उसके बाद भी वर्क फ्रॉम होम के प्रावधान यहाँ लिखे गए हैं। And the last one is inclusive of mandatory creche facility for the establishment with 50 or more employees, जिसका जिक्र किया, जो एक विशेष सहूलत है जो कि गर्भधारण की हुई महिलाओं को प्रदान की जाती है यहाँ। ठीक है, तो 2017 का ये अमेंडमेंट रहा। अब हमें देखना है कि जो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है और मजदूरों के लिए, कर्मचारियों के लिए एक अहम संस्था है, ठीक है, तो वहाँ क्या आज स्टैंडर्ड्स है वो देखते हैं। ILO has made efforts since its inception for providing maternity benefits to the women all over the world. Convention number 3, which was happened in 1919, which says concerning employment of women before and after childbirth. Yes, employment of women before and after childbirth. ठीक है, आज भारत में ये मुद्दा जो है वो पॉइंट ऑफ कंसर्न है। पॉइंट ऑफ कंसर्न यानी कि चिंता का विषय है आज ये मुद्दा। ठीक है, महिलाओं को मातृत्व प्राप्त करने के पहले तो काम मिलता है, रोजगारी मिलती है, मगर उनको मातृत्व धारण करने के, प्राप्त करने के पश्चात उनको रोजगारी मिलने में दिक्कत होने लगती है। तो ये आज भारत के लिए आ, जो है प्रश्न है। मगर आईएलओ जो है वो इसके ऊपर पहले से काम कर रहा है और एक यहाँ कन्वेंशन भी उसके लिए तैयार कर रखा है कि भाई कोई डिफरेंस नहीं होना चाहिए, प्री डिलीवरी या प्री प्रेगनेंसी और पोस्ट प्रेगनेंसी महिलाओं को काम देने में, रोजगारी प्राप्त करने में कोई असमानता नहीं होनी चाहिए। Convention number 103, it revised 1990, 1919 convention in 1952. It provided that women should be granted full benefits for full maintenance during the period of leave. Yes, full benefits. ठीक है, अभी हमारे कानून में एक एवरेज पेमेंट जो है वो देने का प्रावधान है, मगर यहाँ इंटरनेशनल लॉ कहता है कि फुल बेनिफिट्स जैसे वे रोज काम पर आ ही रही है वैसे ही उनको जो बेनिफिट्स है, जो रेम्यूनरेशन है in the form of salary हो या in the form of incentive हो या जो कुछ भी हो, वो उसे देना चाहिए। कन्वेंशन नंबर 183 कहता है it further revised the 1919 convention to bifurcate the maternity benefits and provide a detailed list of rights and duties. Yes, a detailed list of rights and duties, rights for women and duties for employers. ठीक है, एम्प्लॉयर्स का क्या कर्तव्य रहेगा अपनी जो है गर्भस्थ महिला कर्मचारियों के प्रति, उसका यहाँ जिक्र कन्वेंशन नंबर 183 में किया गया है। ये बात रही इंटरनेशनल लॉज की। अब इस कानून के क्रिटिसिज्म की बात करेंगे, साथ में इसका महत्व भी देखेंगे। शुरू करेंगे आलोचना से यानी कि क्रिटिसिज्म से। सबसे प्रथम सम इंटेलेक्चुअल्स यानी कि कुछ बुद्धिजीवी claims that this act And subsequent amendment in 2017 specially worsen the condition of women due to additional cost. ठीक है, यहाँ जिस कानून, जिस प्रावधान दिए गए हैं इस कानून में, सॉरी, उसके द्वारा जो नियोक्ता है, जो एम्प्लॉयर है, उसके ऊपर अधिक जो लागत है वो बढ़ गई है। ठीक है, तो यहाँ some, some intellectuals think that this act creates more burden on employers. तो ये किसकी आलोचना हुई? दूसरी आलोचना, according to this act the employer have to bear all the extra and additional cost of maternity benefit without getting grant from the government. Yes, bear तो कर ही रहे हैं, ठीक है, मगर उनको सरकार के द्वारा भी कोई राहत नहीं मिल रही है, कोई असिस्टेंट नहीं मिल रहा, कोई ग्रांट इन एड नहीं मिल रही है, उनको अपनी जेब में से महिलाओं को मैटरनिटी लाभ देने होते हैं। तो ये एक इसकी दूसरी आलोचना है। सरकार को यहाँ किसी भी किस्म की सहाय, वित्तीय सहाय करनी चाहिए। तीसरा मुद्दा, absence of mechanism for the employer where the productivity of the company is not jeopardized. Absence of mechanism for employer, yes, employer के लिए कोई ग्रीवेंस रिड्रेसल नहीं है, एम्प्लॉयर अपनी बात कहीं रख नहीं सकता, कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं है, और इसमें कंपनी की प्रोडक्टिविटी को बहुत ही नज़रअंदाज कर दिया है। ठीक है, महिलाओं को मातृत्व लाभ देने के लिए कंपनी की जो प्रोडक्टिविटी है, जो कंपनी की, कंपनी के जो उसूल है, कंपनी का जो ऑब्जेक्टिव है, वो यहाँ फेड होता जा रहा है। ये इसकी तीसरी आलोचना है। अब ऑन the other hand अगर महत्व की बात करें तो महत्व भी काफ़ी सारे हैं, क्योंकि जैसे मैंने आपको शुरुआत में ही बताया कि महिला सशक्तिकरण के दिशा में, जातीय समानता के दिशा में ये अपना आप में एक बहुत ही अच्छा ठोस कदम है। साथ ही में महिलाओं के आर्थिक एवं सामाजिक स्टेटस को भी एलिवेट करने के लिए ये कानून जो है वो बहुत ही मददरूप साबित होगा। सबसे प्रथम इसका इंपॉर्टेंस कहता है कि India is committed to moving towards a gender friendly inclusive market. Yes, we need to become a gender friendly inclusive market, यानी कि हमारा जो बाजार है, हमारा जो अर्थतंत्र है वो समावेशी होना चाहिए, वो जातीय समानता से भरपूर होना चाहिए, नहीं कि आज जैसी वास्तविकता है जातीय असमानता। It is important to create a conducive environment at work place. Yes, तो एक सानुकूल अनुकूल वातावरण महिलाओं के लिए अपने कर्म के कार्य के जगह पर क्रिएट करना अनिवार्य है, और ये जो है करने में हमें मददरूप हो रहा है यह कानून। ये इसकी पहली इंपॉर्टेंस की बात है, पहला महत्व है। दूसरा, act provides much needed respect to motherhood and job security throughout the natural process of pregnancy. Yes, as we all know, the process of pregnancy is natural and the task, uh, task has been uh, given to women alone. ठीक है, यहाँ प्रेगनेंसी के इस मामले में जो पुरुष है वो कोई हेल्प नहीं कर सकते, तो ये मात्र और मात्र महिलाओं को करना है। तो ऐसे में महिलाओं को जब गर्भधारण वे करे, जो कि एक बहुत ही प्राकृतिक प्रोसेस है, प्राकृतिक प्रक्रिया है, तो ऐसे में उनके रोजगार की जो है रक्षा होनी चाहिए, उनका रोजगार जो है वो वहीं के वहीं रहना चाहिए। जब वे रिज्यूम करें आफ्टर देयर प्रेगनेंसी तो फिर से उनको मिल जाना चाहिए। और ड्यूरिंग द मैटरनिटी लीव ड्यूरिंग दैट प्रेगनेंसी पीरियड भी उनको जो लाभ है वो मिलता रहना चाहिए, ऐसा यहाँ इस कानून ने स्पष्ट किया है। तो ये अपना आप में एक बहुत ही अहम कानून है, अहम कदम है। The act encourages more and more women to be part of the labour market. Yes, इस कानून के द्वारा महिलाओं को ज़्यादा से ज़्यादा जो मजदूर बाजार है, ठीक है, पूरे विश्व का या आप कह लीजिए भारत का, क्योंकि यहाँ नेशनल लॉ की फिलहाल बात कर रहे हैं, तो उसमें महिलाओं का जो पार्टिसिपेशन है उसको एनकरेज करता है ये लॉ, क्योंकि महिलाओं को मालूम है कि भाई भले ही प्रेगनेंसी आ जाए मगर प्रेगनेंसी के पश्चात भी हम लोग हमारा काम जो है वो रिज्यूम कर पाएंगे, हमारा काम हमारे से जो है हमसे जाएगा नहीं, हमसे कोई छीन नहीं सकता और किसी और को मिलेगा नहीं। Act focuses on encouraging gender diversity in the workplace and improve the economic and social condition of the women. Yes, आमतौर पे मैटरनिटी बेनिफिट्स की जो एडिशनल कॉस्ट है उससे बचने के लिए जो एम्प्लॉयर्स है वे अपने स्टाफ मेंबर्स को मेल डोमिनेंट या अपना स्टाफ जो है वो मेल डोमिनेंट वाला कर देते हैं, ताकि झंझट ही ना हो मैटरनिटी लीव की एडिशनल कॉस्ट की। तो यहाँ उसका भी ध्यान रखा गया है। यह कानून जो है वो एक प्रकार से जेंडर डाइवर्सिटी के ऊपर फोकस करता है कि भाई जो कार्यस्थल है वहाँ जातीय विविधता होनी चाहिए, यानी कि यहाँ महिलाएं होनी चाहिए, पुरुष होने चाहिए, दोनों ही प्रमाण होने चाहिए, सप्रमाण होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए। तो ये इसका एक पहला महत्व है। और दूसरा है, ऐसा करने से महिलाओं को ज़्यादा रोजगारी प्राप्त होगी, अलग अलग एस्टेब्लिशमेंट में महिलाओं को जो है काम पर रखा जाएगा, महिलाओं को नौकरियां दी जाएगी, तो महिलाओं की आर्थिक एवं सामाजिक स्थिति भी सुधरेगी। तो ये सारे इसके बड़े बड़े महत्व है। तो यही सारी चीज़ें थी जो कि आज इस कानून के तहत, आज इस उपाख्यान के उपाख्यान के तहत हमें देखनी थी। I hope you enjoy the lecture. हम लोग मिलेंगे इसी श्रृंखला के एक अलग इसके जो है बात के उपाख्यान में एक अलग कानून के साथ, उसके विश्लेषण के साथ। I hope you enjoy the lecture. हम लोग मिलेंगे अगले सप्ताह, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, देखते रहिए growthmountupsc। साथ ही में growthmountupsc के यूट्यूब प्लेटफॉर्म को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसे हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, इसे सब्सक्राइब कीजिए और growthmounteducation dot com website के ऊपर भी विजिट कीजिए। वहाँ से आपको एग्जाम रिलेटेड मटेरियल मिलेगा, आपको करियर ओरिएंटेड हेल्प भी वहाँ से मिल सकती है। तो आज इतना ही, हम लोग मिलेंगे, तब तक के लिए देखते रहिए growthmountupsc। जय हिंद।